चार ऐसी प्रॉल्डम्स जो आपको आ सकती हैं अगर आप अपनी नी रिप्लेस्मेंट को डिले करते हैं नमबर वन दिफॉर्मटी का बढ़ना गुटने के ग्रिशन में गुटने की चिकनाई बिल्कुल खतम हो जाती है और गुटने का जो तिर्चापन है वो बढ़ जाता है ऐसे में जो गुटने आपकी जो स्टेट थे वो बिल्कुल बोल एक्स हो जाते हैं तो धीरे धीरे अगर आपके सर्जर्ण ने आपको नीर प्रेस्मेंट के लिए बोला है और आप किसी कारण वर्ष उसको डिले करने हैं तो वो गुठने का तिर्चापन बढ़ता रहता है और आपका चलना फिरना फूर ही मुश्किल हो जाएगा नमबर टू दूसरे गुठने का खराब होना बहुत पर ऐसा देखा गया है कि एक गुठने में के लिए आपको डॉक्टर ने सला दिया गुठनी रिप्लेस्मेंट के बारे में और दूसरा गुठना बिल्कु ठीक है लेकिन अगर आपको दो तीन साल उसको डिले कर देते हैं तो इतने में जो दूसरे गुठना भी पूरा रोल लेना शुरू कर देता है और धीरे-धीरे दूसरा गुठना भी बिल्कुल आपका गिस जाएगा तीसरी प्रादम, जैसे जैसे आपका गुठने का काचटिलेज घिसता है, आपका गुठना घिसना शूरू हो जाता है और आपका गुठने का तिर्षापन बढ़ता रहता है दिरे दिरे जो आपके नी है जो स्टेप से पहले वो बोल एक्स हो जाते हैं और जब भी आप चलेंगे यह सारा का सारा बोज आपकी कमर उठाएगी तो कहां तो आप परशानते गुठने की दर्थ से अब आपका कमर का दर्थ भी बढ़ गया तो कमर का दर्थ भी गुठने के दर्थ से डारेक्टी लिंग है और अगर आप अपना नी रिप्रेश्मेंट करवा लेते हैं तो आपका चलना फिलना सीधा हो जाएगा और इसके साथ साथ कमर के उपर भी दबाव कम पड़ेगा चौथा और आखरी आपका मसल का डिस्फंक्शन होना अगर आप नी रिप्लेश्मेंट नहीं कराते तो आपका गुठना पूरी तरह से घिस चुका है और आप चलने फिलने में इसमर्थ है ऐसे में आप सारा दिन बैठे रहते हैं और आपका मसल बिलकुल ही डिस्टॉफी या उसका इटॉफी या उसका डिस्फंक्शन हो जाता है तो नी रिप्लेश्मेंट कराने से आपकी मॉबिलीटी बढ़ जाएगी आपका चलना फिलना असान हो जाएगा आपकी जिंदगी तरह ताजा हो जाएगी और आपका मसल भी नंग से वर्ट करेगा तो यह चार प् अपना नी रिप्लेश्मेंट दिले करते हैं थैंक यू